हर हर महादेव सभी को। सो स्वागत है आपका आज के इस नए वीडियो के अंदर। और आज के वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं class tenth math standard set two का क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर, मतलब थर्टी फोर का बी पार्ट, ठीक है, और के बाद वाला। तो इसमें दिया गया है Tara scored forty marks in a test getting three marks for each right answer and losing one marks for each wrong answer. Had four marks been awarded for each correct answer and 5 marks been deducted for each wrong answer, then Tata, uh, Tara would have scored 50 marks. Assuming uh, that Tara attempted all questions, find the total number of questions in the test. तो जो टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस है वो अपने को फाइंड आउट करना है। तो अपने को देखो यहाँ पे दो कंडीशन दे दी है। दो कंडीशन क्या दे दी कि एक कंडीशन के अंदर तारा को 40 मार्क्स रिसीव होते हैं और एक कंडीशन के अंदर तारा को 50 मार्क्स रिसीव होते हैं। तो यहाँ पर मैं राइट को दे देता हूँ, डिनोट कर देता हूँ आर से, ठीक है, और रॉन्ग को डिनोट कर देता हूँ मैं सपोज रॉन्ग से। ओके, तो ये हो गया राइट और ये हो गया रॉन्ग। तो पहली कंडीशन के अंदर उसको जो टोटल मार्क्स मिलते हैं वो मिलते हैं 40 मार्क्स, और 40 मार्क्स कब मिलते हैं? जब राइट के लिए एक राइट क्वेश्चन के लिए उसको मिलता है कितने मार्क्स, प्लस तीन मार्क्स, और रॉन्ग के लिए उसको मिलते हैं माइनस वन मार्क्स, क्योंकि लूज जो है मतलब माइनस होंगे तो माइनस वन मार्क्स। दूसरी कंडीशन दी हुई है कि उसको मिलते हैं पचास मार्क्स, ठीक है, यदि उसको राइट आंसर के लिए चार मार्क्स दिए जाते हैं, ठीक है, प्लस फोर, और उसको दो मार्क्स काट लिए जाते हैं रॉन्ग के लिए, तो माइनस टू। अब अपन अज्यूम कर लेते हैं कि जो राइट आंसर उसने किए हैं वो एक्स है, ठीक है, और रॉन्ग जो उसने किए हैं वो है वाई, ठीक है। तो इन दोनों के अकॉर्डिंग अपने पास में दो इक्वेशंस बन जाएंगी, मतलब linear equation in two variable का ये क्वेश्चन है। तो अगर देखो उसको मार्क्स मिल कितने जाएंगे, अगर मान लो उसने एक्स क्वेश्चंस राइट किए और हर एक का तीन मार्क्स मिलता है तो क्या हो जाएगा, थ्री एक्स मार्क्स जो है वो राइट के मिल जाएंगे। अब डिडक्ट कितने हो जाएंगे उसमें से, तो हर, हर रॉन्ग आंसर के लिए माइनस वन हो रहा है, तो वाई क्वेश्चंस के लिए कितने माइनस हो जाएंगे, तो माइनस वाई क्वेश्चंस जो है वो माइनस वाई मार्क्स जो है डिडक्ट हो जाएंगे। तो थ्री एक्स में से माइनस वाई होके उसको मिलते हैं कितने मार्क्स, फोर्टी मार्क्स। तो ये हो गई इक्वेशन नंबर वन, ठीक है। तो यहाँ पर भी एक्स क्वेश्चन है और यहाँ पर वाई क्वेश्चन है रॉन्ग, तो फिर सेम ही इक्वेशन के लिए ये भी यूज हो जाएंगे, यस और नो। तो यदि अगर फोर मार्क्स मिलते हैं राइट के लिए तो यहाँ पर हो जाएंगे राइट के जो मार्क्स हैं वो हो जाएंगे फोर एक्स, उसमें से रॉन्ग के जो डिडक्ट होने हैं वो हो जाएंगे। तो अगर टोटल वाई क्वेश्चन है और हर एक का माइनस टू डिडक्ट होता है तो minus two y total deduct हो जाएंगे, तो ये जाएगा minus two y is equal to कितने मिलेंगे बाद में उसको बच के फिफ्टी मार्क्स। तो ये हो गई सेकेंड इक्वेशन। अब अपने को total number of questions find out करना है, तो यहाँ पे लिखेंगे अपन total नंबर ऑफ क्वेश्चंस। तो टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस क्या हो जाएंगे, राइट प्लस रॉन्ग। तो राइट क्वेश्चंस कितने माने थे अपन ने एक्स, और रॉन्ग क्वेश्चन कितने माने थे अपन ने वाई। मतलब क्या करना है अपने को, एक्स प्लस वाई का जो वैल्यू है वो फाइंड आउट करना है। इक्वेशंस यहाँ पे लिख लेता हूँ मैं नेक्स्ट पेज पे। पहली इक्वेशन है three x minus y is equal to forty, ये हो गई इक्वेशन नंबर वन। दूसरी इक्वेशन है four x minus two y is equal to fifty, ये हो गई सेकेंड इक्वेशन। अब देखिए यहाँ पर इस इक्वेशन के अंदर टू कॉमन आ रहा है, तो यहाँ से टू कॉमन ले लेंगे, तो ये हो जाएगा two x minus y is equal to में फिफ्टी। अब ये टू उधर जाके फिफ्टी से डिवाइड हो जाएगा, तो two x minus y is equal to fifty divided by two is equal to twenty five. So equation आ गई अपने पास में two x minus y is equal to twenty five. ठीक है, ये इक्वेशन कौन सी हुई, ये वाली सेकंड इक्वेशन हुई, इसको नाम अपन यहाँ पे सेकंड ही देंगे ताकि कन्फ्यूज़न ना हो। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर भी माइनस वाई है, यहाँ पर भी माइनस वाई है, तो अपन क्या करते हैं कि जो फर्स्ट इक्वेशन है उसमें से या तो सेकंड इक्वेशन को माइनस कर देते हैं या सेकंड में से फर्स्ट को माइनस कर देते हैं। तो मैं ऐसा करता हूँ कि यहाँ पे देखो, यहाँ पे टू एक्स है, यहाँ पे थ्री एक्स है, तो थोड़ा सा कॉमन सेंस लगा के अपन फर्स्ट में से सेकंड को माइनस कर देते हैं। ठीक है, तो फर्स्ट है three x minus y is equal to forty, फिर two x minus y is equal to twenty five. अब माइनस करेंगे तो ये साइन चेंज हो जाएगा, तो ये माइनस हो जाएगा, और ये माइनस है तो ये प्लस हो जाएगा, और ये प्लस है तो ये माइनस हो जाएगा। अब देखो three x minus two x हो जाएगा x and minus y plus y cancel हो जाएगा and equal to forty minus twenty five हो जाएगा फिफ्टीन। तो एक्स इज इक्वल टू आ गया फिफ्टीन, मतलब राइट आंसर्स कितने हो गए या राइट क्वेश्चंस कितने हो गए, x is equal to fifteen. Fifteen questions जो है वो एकदम राइट गए। अब अपने को वैल्यू फाइंड आउट करनी है फिफ्टीन की, तो यहाँ पे लिखेंगे put x is equal to fifteen in equation one या इक्वेशन टू, किसी में ही पुट कर दो। तो मैं सपोज पुट कर देता हूँ इक्वेशन फर्स्ट में, तो इक्वेशन फर्स्ट है थ्री एक्स, तो ये हो जाएगा three multiply fifteen minus y is equal to forty. So three multiply forty fifteen हो जाएगा forty five minus y is equal to forty. तो फोर्टी को इधर लेकर आ जाते हैं और माइनस वाई को उधर भेज देते हैं, तो ये हो जाएगा forty five minus forty is equal to y. तो ये हो जाएगा five is equal to y. It means y का जो वैल्यू है वो आ गया अपने पास में five. It means wrong answers कितना आ गए, रॉन्ग आंसर आ गए y is equal to five. Five answers जो है रॉन्ग किए और फिफ्टीन जो क्वेश्चन है वो सही किए। तो अब अपने पास में अपने को फाइंड आउट कितना क्या करना था, find the total number of questions in the test. So ये क्या हो जाएगा, टोटल क्वेश्चंस कितने जाएंगे, total questions Is equal to x plus y, और एक्स का वैल्यू आया था फिफ्टीन और वाई का वैल्यू था फाइव, तो फिफ्टीन प्लस फाइव हो गया twenty. So the answer is twenty. It means total number of questions in the exam is fifty, sorry twenty. Okay, so this is the answer. तो इसी तरह से अपने को इक्वेशंस बनानी है और इन इक्वेशंस को सॉल्व करना है और देन सॉल्व करके उनका आंसर अपने को फाइंड आउट करना है। देखो यहाँ पर कोई भी मेथड जो है वो मेंशन नहीं था, यहाँ पे सिर्फ अपने को बोला गया था कि total number of questions find out करो। कई बार क्या होता है कि वहाँ पे आपको आंसर भी पूछेंगे और बोलेंगे कि आप उसको सब्सटीट्यूशन मेथड से सॉल्व करो, या फिर आपको बोल देंगे कि एलिमिनेशन मेथड से सॉल्व करो, या फिर आपको बोल देंगे ग्राफिकल मेथड से सॉल्व करो। तो जो भी मेथड आपको बोला जाए, चाहे सब्सटीट्यूशन हो, चाहे एलिमिनेशन हो, चाहे ग्राफिकल हो, तो जो मेथड से बोला जाए आपको उसी से सॉल्व करना है। ठीक है, तो यहाँ पे तो कोई भी नहीं था, कोई मेथड का नाम नहीं था, तो अपन ने जो मेथड आपको अच्छा लगता है, ईजी लगता है, उससे अपने ने सॉल्व कर लिया। ठीक है, अब उम्मीद करता हूँ कि आपको जो डाउट है वो क्लियर हो गया होगा, आपका समझ में आया होगा। और आपको समझ में आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों में शेयर करें, और इसी टाइप के और कोई क्वेश्चंस हो जो आपको नहीं आ रहे हो, कोई भी क्वेरीज हो किसी क्वेश्चंस के अंदर, तो आप हमें डायरेक्टली पूछ सकते हैं double nine eight two four three five double zero one पर। ठीक है, या फिर आप हमें इंस्टा पर भी कॉन्टेक्ट कर सकते हो। ओके स्टूडेंट, हम आपकी हर पॉसिबल हेल्प करते हैं एंड इसी तरह की आप अपना जो प्यार है वो बनाए रखिए। हम देख पा रहे हैं काफ़ी अच्छे फीडबैक आप लोगों की तरफ से मिल रहे हैं, तो मैं आप स्पेशली आप लोगों का काफ़ी ब्लेस्ड हूँ and I am happy for you कि आपके अच्छे मार्क्स आ रहे हैं मेरी वजह से। So thank you so much. आज के लिए इतना ही, बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। तब तक के लिए bye bye, take care, thank you so much, Har Har Mahadev.